आज हम सीखेंगे तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोण। पिछले वीडियो में हमने सीखा कि दो या दो से अधिक रेखाओं यानी लाइंस को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद यानी इंटरसेक्ट करने वाली रेखा एक तिर्यक छेदी रेखा यानी ट्रांसवर्सल कहलाती है। जैसे दो मार्गों को एक तीसरा मार्ग प्रतिच्छेद करता है तो प्रतिच्छेद करने वाले मार्ग के रूप में हम एक तिर्यक छेदी रेखा देख सकते हैं। तिर्यक छेदी रेखा जब दो रेखाओं को प्रतिच्छेद करती है तो कुल आठ कोण निर्मित होते हैं। आज हम तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित कुछ कोणों की समझ बनाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ रेखा L, रेखा M और रेखा N को भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद कर रही है, इसलिए हम इसे एक तिर्यक छेदी रेखा कह सकते हैं। अब हम देखते हैं कि कोण एक, कोण दो, कोण तीन और कोण चार M और N इन दोनों रेखाओं के अंदर है। तिर्यक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के मध्य हो अंतः कोण यानी इंटीरियर Angles कहलाते हैं। लेकिन अगर हम बात करें कोण पाँच, कोण छह, कोण सात और कोण आठ की, तो ये सभी M और N इन दोनों रेखाओं के बाहर है। तिर्यक छेदी रेखा द्वारा दो रेखाओं पर निर्मित वे सभी कोण जो दो रेखाओं के बाहर हो बाह्य कोण यानी एक्सटीरियर Angles कहलाते हैं। अब कोण एक और कोण तीन की बात करते हैं। अगर हम देखें तो ये कोण M और N इन दोनों रेखाओं के अंदर है और वे तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ है। हम कहते हैं कि कोण एक और कोण तीन तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का युग्म है। दी आकृति में इस प्रकार का एक और युग्म छुपा है, क्या आप उसे ढूंढ पाएंगे? प्रयास कीजिए। आपने बिल्कुल सही पहचाना। यहाँ कोण एक और कोण तीन के युग्म के साथ कोण दो और कोण चार का युग्म भी तिर्यक छेदी रेखा के एक ही तरफ बने अंतः कोणों का युग्म है। चलिए इसे समझने के लिए एक और मजेदार उदाहरण लें। यहाँ रेखा AB रेखाएं CE को P बिंदु पर और DE को Q बिंदु पर प्रतिच्छेद कर रही है, जिससे वह कुल आठ कोण बना रही है। क्या आप ज्ञात कर सकते हैं यहाँ तिर्यक छेदी रेखा AB द्वारा निर्मित अंतः कोण कौन से हैं? सोचिए सोचिए।
चलिए हम बताते हैं। इनमें अंतः कोण है कोण CPB, कोण BPE, कोण DQA और कोण AQE। क्या इसी तरह आप बाह्य कोण ज्ञात कर पाएंगे? सोचिए सोचिए। बिल्कुल सही। तिर्यक छेदी रेखा AB द्वारा बनने वाले बाह्य कोण है कोण CPA, कोण APE, कोण DQB और कोण BQE। अब आप तिर्यक छेदी रेखा के एक तरफ बने अंतः कोणों के युग्म ज्ञात कर पाएंगे। प्रयास कीजिए। चलिए हम बताते हैं। तिर्यक छेदी रेखा AB के एक तरफ बने अंतः कोणों का एक युग्म है कोण CPB और कोण DQA और दूसरा युग्म है कोण AQE और कोण BPE। तो आज हमने सीखा तिर्यक छेदी रेखा द्वारा निर्मित निम्नलिखित कोण। अगले वीडियो में हम देखेंगे इनके कुछ उदाहरण।